आप सभी का स्वागत है हमारे किचन में। तो आज की रेसिपी इतनी बढ़िया है कि मैं क्या ही बताऊँ। milk cake की बात ही कुछ और है घर की, जो कि प्योर तरीके से बनाई जाती है, इसमें कुछ भी मिलावट नहीं होती है। और ये किसी का बर्थडे हो या फिर किसी को किसी को खिलाना हो या किसी खास, इसे बिना किसी मिलावट और बिना किसी झंझट के आराम से बना सकते हैं, क्योंकि ये रेसिपी ओनली सिर्फ़ मिल्क और चीनी से बनी हुई है, जिसे कि आप अच्छे से बना सकते हैं। तो चलिए ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हो और इसको पूरा एंड तक देखना, क्योंकि ये वीडियो बहुत ही ख़ास होने वाली है तो आप इसे स्किप बिल्कुल ना करें और एंड तक इसे देखें। तो देखिए हम इसे स्टार्ट करते हैं। तो चलिए तो हमने एक कढ़ाई में ले लिया है मिल्क एक लीटर और इसे अच्छे से पका लेंगे जब तक कि ये ओट ना जाए और इसका कलर चेंज ना हो जाए। तो जब तक इसे हम पकाते रहेंगे लो टू फ्लेम पे। देखिए इसे अच्छे से जब तक के लिए हमने चीनी ले ली है एक कटोरी। और इसमें थोड़ा थोड़ा ऐड करते जाएँगे मिलाते हुए। तो देखिए इसे खूरते जाएँगे हम और इसी में हम ऐड करते जाएँगे सारी चीनी जो कि हमने स्वाद अनुसार लेके रखी है पहले से ही। तो देखिए इसमें बबल्स बनने लगे हैं, आप इससे घबराएँ ना, इसे आराम से आप चम्मच को चलाते रहें और ये हमारा मिल्क ओट के तैयार हो जाएगा। अभी देखिए इसे ओटाना है हमें, थोड़ी सी चीनी और ऐड कर दी है हमने। इसे थोड़ा थोड़ा ऐड इसलिए कर रहे हैं ताकि हमारा जो स्वाद है उसमें बहुत ही प्यारा आए, खट्टा डाल देंगे तो उसमें वो मज़ा नहीं है। तो हम इसमें डाल देंगे एक कटोरी मिल्क पाउडर। तो देखिए हमने इसमें ऐड कर लिया है और इसे भी हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है बिना किसी बबल्स बने। तो देखिए इसमें तो बनेंगे बट फिर हमें इसे अच्छे से रीमिक्स करते हुए अच्छे से मिला लेना है। तो इसे मिलाते जाएँ अच्छे से। चम्मच आपको ऐसी लेनी है ताकि आप इसे अच्छे से स्प्रेड कर सकें। देखिए ऐसे करते जाना है और इसे बिल्कुल नीचे ना लगने दें, नहीं तो हमारी मिठाई जल सकती है, इसका स्वाद थोड़ा बिगड़ सकता है, इसलिए आपको चम्मच को नहीं रोकना है, इसे अच्छे से मेल्ट करते जाना है। देखिए हमारा ये उबाल आ चुका है सेकंड पार्ट। तो देखिए अभी भी ये हमारा ओट के तैयार नहीं हुआ है, इसे हमें थोड़ी और पकाना है। तो इसमें हम थोड़ी सी चीनी और ऐड कर देंगे और फिर इसे अच्छे से पका लेंगे फिर से थर्ड बार। हमारी तीन बार चीनी डल चुकी है और देखिए हमारा मावा बन के तैयार हो जाएगा अभी। तो इसे अच्छे से मिलाते जाना है। पंद्रह से तीस मिनट में हमारा मावा बन के तैयार हो जाएगा। तो इसे अच्छे से मिलाते जाएं चम्मच से। लो टू फ्लेम पे इसे पका लें और आप इसको हाई फ्लेम भी कर सकते हैं थोड़ा ओटने के लिए, और ताकि आप करोगे तो लेकिन इसको अच्छे से चलाना है चम्मच को ताकि हमारा मावा जले ना। देखिए थिक हो गया है हमारा मावा।
तो ये बन के तैयार हो जाएगा, जिसका केक इतना टेस्टी लगता है कि मैं क्या ही बताऊँ। इसमें इलायची पाउडर भी ऐड कर लिया हमने। इसकी खुशबू तो मिठाई में जान डाल देती है। तो देखिए इसे भी अच्छे से फेंट लेना है। इसे भी अच्छे से मिलाते हुए हमारा मावा बन के तैयार है। हम इसे निकाल लेंगे नीचे या तो हम इसे आसानी से निकाल लेंगे। देखिए ये मावा बन के तैयार हो गया है, हमारा पूरा उठ गया है। इसका कलर भी काफ़ी अच्छा दिख रहा है और इसको अच्छे से मिक्स करते जाना है। मेन ट्रिक तो यही है कि आपको इसे अच्छे से फेंटना है। हमने एक प्लेट में घी को ग्रीस कर लिया है, तो इसे उतने ही पार्ट में करें जितने में हम मिठाई निकालेंगे। तो देखिए हमने घी को स्प्रेड कर लिया। घी को ग्रीस करने के बाद इसमें हम निकाल लेंगे सारी मिठाई जो कि बना के रख ली है हमने। तो ये बन के तैयार है हमारी मिठाई का केक। निकाल लेंगे सारी मिठाई को और अच्छे से सबको निकाल लेना है जितना भी मावा बन के तैयार हुआ है हमारा। तो हम इसे निकाल लेंगे। ये काफ़ी टेस्टी बनी है और आप इसे ट्राई करें, ये बहुत ही टेस्टी लगती है। तो आप देख सकते हैं हमारी milk cake बन के तैयार है, जो कि खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है और यमी। तो आप भी इसे ट्राई करें, घर में बनाए किसी के बर्थडे पर या आपको किसी को खिलाना हो या मेहमान को खिलाना हो तो आप इसे आसानी से बना सकते हैं। घर में सिर्फ ओनली टू चीज़ों से बन के तैयार है हमारा milk cake. इसे आप कभी भी बना सकते हैं खाने के लिए। तो thank you for watching.